Hello everyone, this is Abhishek Rana. Welcome you all to your favourite YouTube channel Rai Educational. Rai Education channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, Ctet english tukka trick, जी हाँ, तुक्का ट्रिक्स में कई वीडियोस अपलोड हुए हैं और जिसमें एक अगला वीडियो है आपके लिए इंग्लिश के लिए। और आप लोगों ने भाषा के ऊपर भी बोला था कि सर हमने आप लोगों के लिए सीडीपी लिए एक तुक्का ट्रिक लेकर आया, एक आपके कॉमन तुक्का ट्रिक लेकर आया, <clears throat> इसके अलावा एक आपके गणित के लिए तुक्का ट्रिक लेकर आए हम। तो आप लोग कमेंट कर रहे थे कि सर इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस हिसाब से मैथ है उस हिसाब से इंग्लिश भी है Ctet के लिए स्पेशली, तो इसके लिए कोई तुक्का ट्रिक बताइए। और हिंदी के लिए, इंग्लिश हिंदी के लिए, तो इंग्लिश के लिए तो काफ़ी मशक्क़त के बाद एक वीडियो अपलोड हुई आप लोगों के लिए, काफ़ी प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन पूरा एनालिसिस थी और I hope कि आपको पसंद आए होंगे। तो Ctet का जो ये तुक्का ट्रिक है, छः पॉइंट आपको बताऊँगा तुक्का लगाने के, जो हर बार आपके क्वेश्चन आते हैं उसका पूरा एनालिसिस है। और छः तुक्का लगाओ और पच्चीस अंक लेकर जाओ या लेकर आप आओ Ctet एग्जामिनेशंस में। तो बेस्ट तुक्का ट्रिक है Ctet की इंग्लिश के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। Ctet एग्ज़ाम अगर देने वाले हैं तो ये इंग्लिश के लिए आपके लिए बहुत प्रभावी होने वाली है। अगर ये आप कर लेते हैं तो पच्चीस अंक प्लस पच्चीस प्लस अंक आपको हासिल करने में कोई भी रोक नहीं सकता है CTET exam as far as CTET exam concern. तो थर्टी आउट ऑफ आप ट्वेंटी फाइव प्लस स्कोर अगर कर लेते हैं तो बाकी सब में तो आप इम्प्रूव कर ही लेंगे, इतना आशा है मुझे। तो चलिए तुक्का भी डायरेक्ट बातचीत करते हैं। और पुनः बता दूं, प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करिएगा। इसके पहले मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है इंग्लिश का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशंस का, उसको ज़रूर देख लीजिएगा, वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा आपको। तो चलिए तुक्के की बात करते हैं। तो Ctet english tukka trick को बताने से पहले पहले आप लोगों को बता दूं, जितना ज़्यादा हो सके इंग्लिश को प्रिपेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर पूरा मेरा देख लीजिएगा, मैंने पूरा अपलोड कर दिया है, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर से ही अगर आपने एक बार उसको देख लिया तो I hope कि ये तुक्का लगाने वाली वीडियो आपको पूरी तरीके से समझ में आए। प्रीवियस ईयर पेपर आपने एनालाइज नहीं किया है तो भी आपको ये तुक्का लगाने वाली वीडियो अगर आप देख लेते हैं एग्जाम के पहले, दस मिनट की वीडियो रहेगी, बहुत बड़ी वीडियो नहीं रहेगी, और उसी में आपका सारा काम हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन पहले बात, लेबर मेहनत ज़रूर करके जाइएगा, ठीक है। तो पहले मैं तुक्के पॉइंट की बात करूं तो टीएलएम वाले प्रश्न जब भी आएँ, क्योंकि टीएलएम आपने प्रीवियस ईयर पेपर मैंने जब वीडियो अपलोड किया तो उसमें मैंने दिखाया आपको कि तीन चार प्रश्न लगातार आए हुए हैं। तो टीएलएम यानी टीचिंग लर्निंग मटेरियल या मेथड, जो भी आप कह लें इसको, तो ये अगर प्रश्न मैक्सिमम बार आते हैं टीएलएम में और आने के भी चांसेस बने रहते, क्यों ना आए। तो टीएलएम वाले जब भी प्रश्न आए तो आंख बंद करके आपको किसको तुक्का मार देना है कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस या टीएलएम कैसे बनाएं। जब भी ये आए तो हमेशा इसी पे प्रोसेस पे ही टिक करिएगा जो टीएलएम से रिलेटेड हो। यानी टीएलएम का अर्थ ही होता है कि शिक्षण की रुचि को बढ़ाने वाला जो मटेरियल होता है, उसको हम लोग टीएलएम बोलते हैं, ठीक है। तो प्रश्न हमेशा टीएलएम पे यही आता है कि टीएलएम का काम क्या है। तो टीएलएम तो आपको पता है टीएलएम का काम क्या है और टीएलएम कैसे बनाता है, यही दो प्रश्न आते ही आते हैं और मैक्सिमम बार आते हैं टीएलएम का काम क्या है। तो टीएलएम का काम क्या है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को रुचिकर बनाना। अब ये देखिए आपको कंफ्यूज करने के लिए पॉइंट बहुत ढेर सारा देगा कि मनोरंजन बढ़ाना, चैप्टर कंप्लीट करना, तो इन दोनों को तो एकदम क्रॉस कर दीजिए, बस जिसमें ऑप्शन आपको लगे। और ये देखिए मैं जो पॉइंट बता रहा हूँ एग्जैक्टली यही पॉइंट तो नहीं आएंगे, लेकिन इससे मिलते जुलते पॉइंट आएंगे। इंग्लिश है तो आपको खुद समझना पड़ेगा। तो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जिसमें दिया रहा है या इसमें दिया रहा है कि टीएलएम के यूज़ से आप चैप्टर को रुचिकर बना सकते हैं, बच्चे को इंगेज कर सकते हैं पढ़ाई में, तो ये ऑप्शन है बिल्कुल hundred and ten percent correct होगा। तो आप खुद समझ लीजिएगा, मीनिंग आप समझ लीजिएगा उस पैरा की, उस ऑप्शन की, फिर टिक आंख बंद कर करिएगा। तो पहला तुक्का मेथड बोलता है कि टीएलएम क्वेश्चन हमेशा आते हैं और टीएलएम में हम कैसे टिक करेंगे ये आपको पता होगा। सेकंड दो जो हमेशा क्वेश्चन आता है वो है आपका इंग्लिश सेकंड लैंग्वेज की तरह यूज़ करें कैसे, ये प्रश्न आता है हमेशा कि English as a second language वाले प्रश्न पर हमेशा आप मदर टंग वाला ऑप्शन ही चूज़ करेंगे। इसका अर्थ है कि इंग्लिश सेकंड लैंग्वेज आपको सिखाना है तो आप कैसे बेनिफिशियल होगा सिखाने में, तो आप हमेशा क्या करेंगे कि जिसमें मदर टंग का यूज़ लिखा हो या मदर टंग के यूज़ के साथ साथ उसमें ये दिया हो कि आप मदर टंग का यूज़ भी करेंगे और उसके हेल्प से वकल उसको ट्रांसलेट करेंगे। मदर टंग और ट्रांसलेट दो अगर वर्ड आपको मिल जाएं किसी ऑप्शन में तो आंख बंद करके उस पर टिक कर लीजिएगा, ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि जितना ऑप्शन पढ़ेंगे उतना प्रॉब्लम फेस करेंगे। तो पुनः बता दूं, English as a second language ये प्रश्न काफ़ी बार आया, टीएलएम और English as a second language previous year paper आप खुद देखेंगे तो खुद एनालाइज करेंगे, तो उसमें हमेशा मदर टंग प्लस ट्रांसलेशन या मदर टंग कहीं भी लिखा होगा या ट्रांसलेशन कहीं लिखा होगा तो वो ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ये ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा, कोई एक ही लिखा होगा एक ही ऑप्शन में, दोनों नहीं लिखे होंगे अलग अलग, तो ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा। तो ये दो इंपॉर्टेंट आपके पॉइंट रहे। अब बाकी के चार पॉइंट्स और देख लीजिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए, क्योंकि मैक्सिमम जो क्वेश्चन आए थे गणित तुक्का के बाद वो आए थे आपके कि इंग्लिश पे तुक्का वीडियो ज़रूर बना लीजिए, तो काफ़ी दिनों बाद ही बनाने का सौभाग्य मिला है, तो उतना आप लोग पसंद करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको ये वीडियो। अब तीसरा बताता हूँ, जैसे टीएलएम है इंग्लिश सेकंड लैंग्वेज है, वैसे आपके डिक्शनरी वाले वर्ड मैक्सिमम प्रश्न ये आए हैं कि डिक्शनरी वाला जो प्रश्न जब भी आए तो हमेशा याद रखिए डिक्शनरी का काम क्या होता है। ये देखिए जनरल फॉर्म में बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें जनरल क्राइटेरिया यूज़ होती हैं, तो तुक्का लगाने से पहले आप स्मार्टली वर्क करिए, तुक्का का काम ही है स्मार्ट वर्क करना, ठीक है। तो डिक्शनरी का जब भी आता है तो डिक्शनरी का काम होता है, क्या होता है मित्रों, डिक्शनरी का काम होता है आपको मीनिंग प्रोवाइड करना, आपको ट्रांसलेशन नहीं सिखाना, ना आपको बहुत बड़ा फ्लुएंट वाला इंग्लिश सिखाना, ये दोनों ऑप्शन जहाँ पे भी रहें, क्योंकि ये क्वेश्चन आते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो जहाँ पे लिखा रहा है कि ट्रांसलेशन सिखाएगा डिक्शनरी, बिल्कुल गलत। जहाँ लिखेगा कि एक फ्लुएंट इंग्लिश सिखाएगा, बिल्कुल गलत। जहाँ लिखा रहेगा कि ये डिक्शनरी का यूज़ होता है मीनिंग के लिए या construction of sentence by use of it, यानी आपके शब्दों का निर्माण करना इसकी हेल्प से, तो ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट क्या एक हज़ार परसेंट ये बोल रहा हूँ। तो पुनः सुन लीजिए, डिक्शनरी वाला जब भी प्रश्न आए, क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार रिपीटेड है, इसलिए मैं तुक्का ऐसे ही प्रश्नों पे बनेगा जिसको आप मैंने खुद एनालाइज किया हुआ है। ये प्रश्न बार बार रिपीट हो रहे हैं और इसके चांसेस हैं जो ये ऑप्शंस के। तो डिक्शनरी जब भी आए तो वहाँ पे मीनिंग जहाँ पे लिखा रहा है कि इसको, इसका यूज़ होता है मीनिंग के लिए या सेंटेंस के कंस्ट्रक्शन के लिए डिक्शनरी हम यूज़ करते हैं, तो वो बिल्कुल करेक्ट होगा। चौथे पॉइंट की बात करूं अगर, तो चौथे में है कि कंस्ट्रक्टिविज्म इन लैंग्वेज। मैंने प्रीवियस ईयर पेपर में बताया है कि कंस्ट्रक्टिविज्म, कंस्ट्रक्टिविज्म, कंस्ट्रक्टिविज्म मतलब होता है, इसको ब्रेक कर ले दीजिए तो कंस्ट्रक्शन प्लस इज्म है, ठीक है, इज्म। तो कंस्ट्रक्शन का क्या होता है काम, कंस्ट्रक्शन का मतलब होता है हिंदी रूपांतरण देखें तो निर्माण करना होता है। क्या होता है, निर्माण करना। हिंदी में इसको समझते चलेंगे अगर आप तो इंग्लिश बहुत ही इजी लैंग्वेज है as far as English is concern for CTET examination. तो कंस्ट्रक्शन का जब भी प्रश्न आए या कंस्ट्रक्टिविज्म इन लैंग्वेज का जब भी प्रश्न आए, क्योंकि क्वेश्चन बार बार रिपीटेड है, मैं वहीं छः प्रश्नों को लिया हूँ जो बार बार आपके क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। और ये पंद्रह पेडागॉजी के क्वेश्चन हैं, पंद्रह पैसेज को छोड़कर पंद्रह पैसेज तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पंद्रह में आप दस प्लस आप स्कोर कर ले ले तो ये पेडागॉजी की अगर ये छः ऑप्शंस आ गए आपके तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट है कि आप बहुत अच्छा स्कोर करके आ जाएंगे। तो ये जब भी आए कंस्ट्रक्टिविज्म का प्रश्न, तो हमेशा इसमें लिखना है आपको learner are makers of meaning and knowledge. इसका मतलब है कि कंस्ट्रक्शन का मतलब मैंने आपको बताया निर्माण करना है ना। तो जब भी ऐसा कोई ऑप्शन में दिखे कि जो सीखने वाला है वो निर्माण करेगा नए लैंग्वेज का और उसका यूज़ करेगा अपने नॉलेज का, प्रीवियस नॉलेज का, तो वो दस हज़ार प्रतिशत उसके चांस होने, सही होने के चांसेस हैं। याद रखिएगा जब भी कंस्ट्रक्टिविज्म का प्रश्न आए, कंस्ट्रक्टिविज्म का अर्थ ही होता है निर्माण करना। तो बालक जो है वो अपने प्रीवियस नॉलेज से निर्माण करेगा नए शब्दों का, नए मीनिंग का, तो इसका अर्थ वहीं बिल्कुल करेक्ट होगा। तो ऑप्शन बहुत ध्यानपूर्वक लगाइएगा और लॉजिकल आंसर लगेगा आपको। पांचवा मैंने बताया है पैसेज के ऊपर। ये ट्रिक है कि पैसेज देखिए, पैसेज हम लोग देखते हैं तो वहाँ पे हम लोग अपना दिमाग ना लगाया करें। पैसेज का मतलब ही होता है कि भैया जो पैसेज आपने पढ़ा है फिर उसके बाद प्रश्न पढ़िए। तो मेरा जो आइडिया रहता है कि प्रश्न देख लीजिए पहले, ठीक है, अच्छे से, और उन प्रश्नों को देखिए कि इस प्रश्न से रिलेटेड कौन सी लाइन में है। अपना दिमाग नहीं लगाना है, मैं पहले बता दे रहा हूँ, ये ट्रिक है, ये किसी को नहीं पता रहा। तो हम लोग गलती यहीं करके आते हैं कि हम पैसेज के कुछ जनरल क्वेश्चन रहते हैं उसको अपने हिसाब से आंसर देने लगते हैं, जो बिल्कुल भी गलत है। पैसेज का मतलब है कि आपको जो दिया गया है पैसेज, इसमें से उत्तर निकालिए और यहाँ पे टिक करके आगे बढ़िए, अपना दिमाग बिल्कुल मत लगाइए। तो पुनः बता दूं, अगर पैसेज के प्रश्न आए तो भूल जाइए आपके पास दिमाग है, बस जो वहाँ पे सामने दिखे उसी को टिक करिए जो पैसेज में लिखा रहे, ठीक है। तो पुनः बता दूं, पैसेज में आपको पढ़ना है और प्रश्नों के उत्तर उसी में से देना है, अपना दिमाग बिल्कुल भी नहीं लगाना है। ये कॉशन है या प्रिकॉशन आप चाहे कह लीजिए। तो बिल्कुल भी ये प्रश्न अगर आप ऐसे पैसेज के करते हैं तो पैसेज के पंद्रह में से पंद्रह आप स्कोर कर सकते हैं। तो याद रखिए कि पैसेज में बहुत अच्छा स्कोर करने के चांसेस होते हैं। बेसिकली बस बेनिफिट ये है कि आपको प्रिकॉशन आपको यही लेना है कि आप दिमाग ना लगाएं। और लास्ट बट not least कि ये प्रश्न बार बार डिसेबिलिटी वाला प्रश्न बार बार आता है। मैं तो पाँच ही पॉइंट रख रहा था कि टॉप मोस्ट फाइव तुक्का ट्रिक लगाने के लिए, लेकिन मैंने प्रीवियस ईयर फिर एनालाइज किया तो पाँच साल आपके पाँच सालों के पेपर्स जो डबल डबल आते हैं साल भर में, तो उसमें तीन प्लस में मैंने ये देखा कि बार बार डिसेबिलिटी के प्रश्न आ रहे हैं, तो मैंने इसको बढ़ाया, छः पॉइंट इसमें किया कि डिसेबिलिटी से पक्का एक प्रश्न आता है। तो वीडियो मैंने बनाया है डिसेबिलिटी पर पूरा तुक्का ट्रिक के साथ बनाया है कि आप एक फ्लो में आप कैसे याद कर सकते हैं पूरी डिसेबिलिटी को, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। ये तुक्का ट्रिक के नाम से मैंने पूरा प्लेलिस्ट क्रिएट किया हुआ है। तो ये छः तुक्का के वीडियोस, ये छः पॉइंट्स आपको इस वीडियो के हेल्प कर सकते हैं आपको CTET एग्ज़ाम में इंग्लिश में अपना बेस्ट स्कोर देने के लिए। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा ये पॉइंट लगा आपको, और I hope कि आपको ये सारे पॉइंट्स आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में एनालाइज किए होंगे, लेकिन एक साथ समअप नहीं किया होगा, तो ज़रूर देख लीजिएगा। एग्जाम देने जा रहे हैं CTET का, तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा ये पॉइंट्स। कमेंट करके जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको ये, अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन इसी पे आए थे कमेंट में, तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करिएगा। God bless you all, best of luck, thank you so much.